Like, subscribe and press the bell icon.
Hi guys, जय श्री राम। आज मैं Inequality के पाँच क्वेश्चन लेकर आई हूँ। रीजनिंग Inequality और ये SBI clerk में फाइव टू सिक्स मार्क्स का आता है और SBI PO मतलब बैंक के हर एग्जाम में ये four to five, five to six marks का आता ही है। तो चलिए हम इजीली इसे कैसे करते हैं। मैं ये कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन लेकर आई हूँ और अगर आपको इसका बेसिक मेथड चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, तो मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगी। ये SBI clerk के लिए मैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेकर आई हूँ Inequality के पांच। तो चलिए ट्राई करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे हमें जी से डी की तरफ जाना है, तो जी से डी में दादाजी आ गए, तो ये आपका क्या कहते हैं गलत हो जाएगा। और दूसरा हमको जाना है एफ से वाई की तरफ, तो देखिए गेट बंद है और इसमें हम जा ही नहीं सकते हैं, तो इसलिए ये गलत है आपका आंसर। अब हम आ जाते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। हमें बी से एल की तरफ जाना है, तो बी से हम गए टी पे और टी से दादाजी है, तो ये सही हो गया। और अब हमको जाना है के से एस की तरफ, तो के से हम जैसे ही निकले तो ये क्लोज है रास्ता, तो इसलिए गलत हो गया। अब हमको बी से एक्स की तरफ जाना है, तो बी से हम गए एल और एल से एक्स रास्ता बंद है। और अब हमको जाना है के से पी की तरफ, के में दादाजी आ रहे हैं तो ये भी गलत हो जाएगा। अब हमको दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। हमको जाना है के से एस की तरफ, तो के से हम जैसे ही निकले गेट बंद है हमारा, तो ये गलत हो जाएगा। और एच से हमें जी की तरफ जाना है, तो एच से हम जेड गए और जेड से जी की तरफ दादाजी है, तो ये हमारा राइट हो जाएगा। एक और क्वेश्चन मैंने ले रखा है, तो हमको डी से जी की तरफ जाना है, दादाजी आ रहे हैं तो ये हमारा राइट हो जाएगा। जी से बी की तरफ जाना है तो ये जी से रास्ता बंद है, तो ये गलत हो जाएगा। इसी तरह आपको एग्जाम में भी इतना फास्ट करना है तो आपका 10 से 11 सेकंड में Inequality का आंसर आ जाएगा और आपके तीन से चार नंबर आ जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ऑन कर दीजिए। Bye guys.